हेलो एवरीवन, मैं लास्ट क्लास में आपको बताया था पाइथन को, पाइथन में हम लोग जीयूआई प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं, यानी PyQt5 का इंट्रोडक्शन बताया था। PyQt5 में हम लोग, ठीक है, पाइथन का गुड इंटरफेस कैसे बनाएंगे, विंडो प्रोग्रामिंग कैसे करेंगे। आज मैं बताता हूं कि PyQt5 के लिए, PyQt5 के लिए आपको यहाँ पे, ठीक है, आ, क्या क्या नीड्स होगा, कैसे आप उसको इंस्टॉल करेंगे। मैंने बताया था कि PyQt5 के लिए पाइथन 3.5 से लेकर 3.7 तक वर्जन वाला पाइथन इंस्टॉल होना चाहिए, ठीक है। इस मेरे लैपटॉप में ऑलरेडी PyQt5 इंस्टॉल है, लेकिन फिर से मैं अनइंस्टॉल करके मैं आपको बताने जा रहा हूं कि PyQt5 को कैसे इंस्टॉल करेंगे और कैसे उसको स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो में आपको ये क्लियर हो जाएगा कि PyQt5 को कैसे इंस्टॉल करेंगे, कैसे स्टार्ट करेंगे, तो आप ध्यान से देखेंगे। तो सबसे पहले आप डॉस स्टार्ट कर लेंगे। आपके सिस्टम में याद रखना पाइथन 3.7, पाइथन 3.7.1 वर्जन होना चाहिए। सबसे पहले पाइथन को आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। इसके बाद आपको सीएमडी स्टार्ट करना है यहाँ पे, ठीक है। और डॉस प्रॉम्प्ट पे सबसे पहले आपको देखना है, अगर पाइथन इंस्टॉल होगा तो आप देख लीजिए कि यहाँ पर पीआईपी लिस्ट करने के बाद पीआईपी लिस्ट, ये सारा कुछ मैंने PyQt5 को ऑलरेडी इंस्टॉल रखा है, ठीक है। तो मैं इसको अनइंस्टॉल कर देता हूं। तो अनइंस्टॉल करना, आप सिस्टम को नेट से कनेक्ट रखेंगे, ये बहुत ही जरूरी है इंस्टॉल करते समय। तो मैं पहले अनइंस्टॉल कर देता हूं, क्योंकि आप देख रहे हैं ऑलरेडी हमारे लैपटॉप में PyQt5 ऑलरेडी इंस्टॉल है, PyQt5 का सारा टूल्स इंस्टॉल है। तो मैं फिर से अनइंस्टॉल कर रहा हूं और फिर से मैं आपको इंस्टॉल करके बता रहा हूं। तो मैंने यहां पर लिखा PIP uninstall, uninstall pip uninstall pyqt, pyqt5, okay, ठीक है। जैसे ही मैं एक कमांड लिखा, अनइंस्टॉलेशन होने लगा, यस वाई, PyQt5 हमारा अनइंस्टॉल हो गया। अब आप चेक कर सकते हैं pip list PyQt5 केवल हटा है। अब हम लोग PyQt5 का टूल्स भी हटा देंगे। तो फिर कमांड हम लोग लिखेंगे PyQt5 tools, okay, yes Y. अब हम लोग देखते हैं पीआईपी लिस्ट करके। अभी हमारा ये चीज बचा हुआ है, ये भी है, आप इसको हटा भी सकते हैं, नहीं भी हटा सकते हैं, लेकिन ये दो चीज मैंने अनइंस्टॉल कर दिया है। अगर आप हटाना भी चाहते हैं तो PyQt5, PyQt5 आप देख रहे हैं, हाइफन जिसको हटाना है उसका नाम दे दीजिए, पाई क्यू अन, P I P uninstall PyQt5, Qt5 है ना, क्यूटी फाइव, क्यूटी फाइव, ठीक है, Qt five, okay, PyQt5, एक minute, pi Q T, PyQt five hyphen Qt five, okay, ठीक है, ये भी हमारा अनइंस्टॉल हो गया। यस, अब फिर से देखते हैं पीआईपी लिस्ट करके। ठीक है, आप और चीज को हटा सकते हैं, क्यूटी फाइव टूल्स नहीं भी हटाएँगे तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब मैं इंस्टॉल कर रहा हूं। याद रखना पाइथन 3.7.1 को इंस्टॉल करने के बाद डॉस स्टार्ट करना और यहाँ पर लिखोगे, क्या लिखेंगे, PIP install, PIP install, और यहाँ पर क्या लिखेंगे, पाई क्यूटी फाइव। अब देख रहे हैं ये मैं इंस्टॉल कर रहा हूं, ये हमारा इंस्टॉल हो रहा है। नेट से आपको कनेक्ट रखना है। बहुत ही सिंपल है पाई क्यूटी फाइव में प्रोग्रामिंग करना। ठीक है, इंस्टॉल हो चुका है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब मैं यहाँ पे टूल्स पीआईपी इंस्टॉल, क्या इंस्टॉल करना है, PyQt5 हाइफन टूल्स। ये जो रेड कलर का जो आप आ रहा है वो इसी कारण से आ रहा है, ऑलरेडी ये इंस्टॉल था, उससे कोई दिक्कत नहीं है। जब आप फ्रेश इंस्टॉल करेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी। ओके, installation हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब पीआईपी लिस्ट करेंगे।
ऑलरेडी सारा कुछ अवेलेबल है। अब ये प्रश्न उठता है कि PyQt5 को, ठीक है, हम स्टार्ट कैसे करेंगे। तो मैं बता देता हूं कि PyQt5 कहाँ पे होगा, कैसे आप स्टार्ट करेंगे, वो चीज देखना बहुत ही जरूरी है। तो हम लोग सबसे पहले, ठीक है, डेस्क सी ड्राइव में जाएंगे। सी ड्राइव में जाने के बाद आप यूजर्स में जाएंगे। कहाँ जाएंगे? यूजर्स में। यूजर्स में जाने के बाद जो आपका यूजर नेम होगा वहां पे जाएंगे। उसके बाद ऐप डेटा होगा। ऐप डेटा बाय डिफॉल्ट हमारा हाइड रहता है, तो आप व्यू में जाइएगा, ये ऐप डेटा नहीं शो करेगा, तो आप व्यू में जाना और यहाँ से शो में जाना और ये हिडन आइटम्स होता है, इसको चेक कर देना, तभी ये आपका ऐप डेटा यहाँ शो करेगा, अदरवाइज नहीं शो करेगा। ओके, ऐप डेटा में जाकर यहाँ पर लोकल में जाना है। लोकल में जाने के बाद एक प्रोग्राम में जाना है। कहाँ पे जाना है? प्रोग्राम्स। ये प्रोग्राम्स में आ गया और प्रोग्राम्स में ही आपका पाइथन में, प्रोग्राम्स में हम यहाँ सर्च कर लेंगे। क्या सर्च करेंगे? ठीक है, डिजाइनर, डिजाइनर डॉट ई एक्स ई आ गया। देखिए यहाँ पर डिजाइनर डॉट ई एक्स ई, इस पे डबल क्लिक करना है। देखिए आ चुका, ये क्यूटी डिजाइनर आ गया हमारा। और मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको बताया था कि इस क्यूटी डिजाइनर को कैसे मुझे यूज करना है। क्रिएट करेंगे, ये हमारा इंटरफेस आ गया, सारा जीयूआई कंपोनेंट्स है, ड्रैग एंड ड्रॉप फैसिलिटी है। तो इस वीडियो से आपको ये क्लियर हो चुका कि PyQt5 के लिए मुझे क्या करना है। ठीक है, याद रखना PyQt5 के लिए आपको पाइथन का 3.5 से लेकर 3.7.1 तक वर्जन सपोर्ट करेगा। ठीक है, उसके बाद डॉस स्टार्ट करना है, डॉस पे पीआईपी के थ्रू PyQt5 को इंस्टॉल करना है और PyQt5 टूल्स को इंस्टॉल करना है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्लास में मैं बताऊंगा कि PyQt5 में हम लोग कोडिंग कैसे करेंगे। Thank you.